नमस्कार बच्चों, मैं पवन कुमार तिवारी कुमरावा इंटर कॉलेज लखनऊ से एक बार फिर आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत हूं, उपस्थित हूं अपने अध्याय प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के भाग तीन को लेकर। बच्चों, पिछले दो भागों में हम लोगों ने प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के रूप बारे में थोड़ी चर्चा की थी, जिसमें हमने ये देखा था कि प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन को क्या होते हैं, त्रिकोणमितीय फलन के प्रतिलोम होने के प्रतिबंध क्या होते हैं, कैसे एक त्रिकोणमितीय फलन को उसका प्रतिलोम निकालने के लिए हमें क्या उसके प्रांत में परिवर्तन करने पड़े, क्या उसे उनके प्रांतों को हमें प्रतिबंध लगाकर आगे बढ़ाना पड़ा, उन प्रतिबंधों के साथ हमने उसके प्रतिबंधित प्रांत को देखा और अब हम उसके गुणधर्मों को देखने की बात करेंगे। पिछले कक्षा में हमने उसके मुख्य मान, मुख्य शाखा की बात की थी। आज हम उसी मुख्य शाखा से आगे बढ़ते हुए इसकी कुछ सूत्रों की बात करेंगे जिसको कि हम लोग गुणधर्म कहते हैं, और उस पर आधारित हम लोग प्रश्नों की आज चर्चा करेंगे। तो बच्चों, आज जो हमने आपको जैसा बताया, दो बातों की हमें आज चर्चा करनी है और ये दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। सबसे पहला है त्रिकोणमितीय, देखिए त्रिकोणमितीय फलनों के गुणधर्म। ये चर्चा आपको सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि ये गुणधर्म का मतलब यहां पर है, इस गुणधर्म का मतलब है हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के फॉर्मूलों की बात करना चाहते हैं। यहां के सारे फॉर्मूले हम सीखेंगे कि कौन से फॉर्मूले हैं जिनको हम लेकर अपने प्रश्नों को हल करेंगे और फिर उनके इन गुणधर्मों के ऊपर हम कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं बोर्ड परीक्षाओं में, इसकी चर्चा करेंगे। बच्चों, ये चैप्टर मैं बार-बार आपसे बता रहा हूं कि हर दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है। ये अपने आप में जो एक चैप्टर है, इसके बोर्ड परीक्षा में पांच से छह अंक के प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन ये उतना ही महत्वपूर्ण आपके लिए हो जाता है जब हम डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन की बात करते हैं। डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में इससे संबंधित प्रश्न भी आपको बहुत सारे देखने को मिलते हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण अभ्यास प्रश्नावली वहां की होती है। इसके ऊपर अलग से एक पूरी एक्सरसाइज आप वहां भी देखेंगे। तो इसलिए आज की ये क्लास आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होगी क्योंकि हम इसके सभी सूत्रों के बारे में विस्तृत रूप से आज आपके साथ चर्चा करने वाले हैं। तो बच्चों, आइए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के गुणधर्म में यह सबसे पहली आसान सी चीज है। अगर इसको हम लोग सामान्य रूप में देखें बच्चों, तो मैं ये कह सकता हूं, जैसे मैंने कहीं लिखा है साइन और साइन इनवर्स एक्स, और मैं कह रहा हूं ये किसके बराबर है, एक्स के बराबर है। सामान्य रूप से आपको समझाने की दृष्टि से अगर मैं इसको ऐसे कहूं कि ये साइन और ये साइन इनवर्स दोनों का एक दूसरे के साथ में जो रूल है वो क्या कर रहा है, एक दूसरे को कैंसिल कर देता है और केवल क्या बचता है, x बचता है। लेकिन इसका मतलब बच्चों कभी भी ये मत समझिएगा, मैं फिर आपको याद दिला रहा हूं, मैंने पिछली कक्षा में आपको याद दिलाया था, इसको बिल्कुल ये मत समझिएगा कि ये साइन है और साइन इनवर्स का मतलब एक बटा साइन है और हम इन दोनों को काट देंगे तो x बचेगा। ये गलत है बच्चों, इस चीज के पीछे बिल्कुल भी मत समझिएगा। यहां पर पावर में जो माइनस वन होता है, इसका मतलब हम फलन को उल्टा कर रहे हैं, हम फलन का रिवर्स कर रहे हैं, ना कि हम उसको अलजेब्रा की तरह, बीजगणित की तरह एक बटे में लिखने का प्रयास कर रहे हैं। यह बहुत महत्वपूर्ण होता है और इस गलती से अपने आप को हमेशा बचाइए। मैं बार-बार पिछली दोनों कक्षाओं में इसकी मैंने चर्चा की है, आज पुनः मैं इसकी चर्चा कर रहा हूं ताकि आपके दिमाग से इसकी भ्रांति को दूर किया जा सके। तो बच्चों हम इसको एक एक करके सभी इन सूत्रों को हम लोग सिद्ध करेंगे। और देखिए हम इसको सभी कई भाग हैं, हम सभी भागों को एक एक करके सिद्ध करने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हमारे पास साइन, साइन इनवर्स एक्स बराबर एक्स सिद्ध करना है। तो बच्चों हमने आपको प्रांत जो बताया था, यहां पे हमारे पास इनपुट कौन है, एक्स है। तो जब x input है और उसके अंदर कौन लगा हुआ है, साइन इनवर्स लगा है, तो ये x क्या होना चाहिए, माइनस एक से प्लस एक तक ही हो सकता है। देखिए मैंने यहां लिख के दिया है आपको। लेकिन इसको हम सिद्ध कैसे करें, तो इसका बायां पक्ष ले लीजिए, एक सूत्र मैं सिद्ध करूंगा और दूसरा उसी प्रकार अन्य सूत्रों को आप प्रैक्टिस करके सिद्ध कर सकते हैं। <clears throat> देखिए अब इसके में मैं क्या करूं, माना लेट अगर मैं इसमें साइन इनवर्स एक्स जो ये ब्रैकेट के अंदर का पार्ट है इसको अगर मैं y मान लूं थोड़ी देर के लिए, तो हमारा लेफ्ट हैंड साइड क्या बन जाएगा, इसका मतलब यह हुआ कि x बराबर क्या होगा, साइन y होगा। तो अगर मैं यहां इसको देखूं तो ये क्या बन जाएगा, साइन y बन जाएगा, क्योंकि इसको मैंने क्या माना है, y माना है। और साइन y को हमने अभी देखिए क्या लिखा हुआ है, यहां पे क्या लिखा जा रहा है बच्चों, ये x लिखा जा रहा है, तो ये पुनः क्या हो गया, x हो गया। और देखिए यही आपको सिद्ध करना है, आरएचएस यही था। तो हमें इस सूत्र का प्रूफ तो बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन ये हमें जानना इसलिए आवश्यक है कि हमारे प्रश्नों को अपने हल करने के लिए जो विधि लगानी है वो आसान हो जाती है बच्चों, इसलिए हम इस पर जोर दे रहे हैं। तो मैंने इसके तीन सूत्र आपके सामने लिखे हैं और साथ में देखिए मैंने यहां ये लिख दिया है कि शेष प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन के लिए भी सत्य होगा, अर्थात इसमें कॉट के लिए नहीं लिखा है, सेक के लिए नहीं लिखा है और कोसेक के लिए नहीं लिखा है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो नहीं है, इसीलिए अलग से लिखा है शेष प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन के लिए भी ये गुणधर्म सही होता है। तो आप उनके लिए भी इसको इसी प्रकार समझें। हम इसके दूसरे गुणधर्म की बात करेंगे। दूसरा गुणधर्म क्या कहता है बच्चों, देखिए दूसरा गुणधर्म ये कहता है, इसमें भी हम तीन की बात करेंगे और फिर मैं यहां पर भी ये जो बीच में लाइन लिखी है वो इन तीनों पर भी अप्लाई होगी और इन तीनों पर भी अप्लाई होगी। मैंने इन दोनों को केवल साइन, कॉस और टेन के लिए आपके समक्ष लिखा हुआ है, लेकिन हम इसकी जब चर्चा करेंगे बच्चों तो ये हमारी किस पर आनी चाहिए, tan, cot, sec, cosec सब पर आनी चाहिए बच्चों। देखिए अब मैं इसको भी सिद्ध करके आपको दिखाऊंगा तो बहुत आसान तरीके से यह सिद्ध होगा। देखिए इसका अब हम दूसरा ले लेते हैं। हमने पिछली बार साइन का किया, अब कॉस करते हैं। तो हमारा बायां पक्ष क्या है बच्चों? हमारा बायां पक्ष है कॉस इनवर्स कॉस एक्स। पिछले वाले में हमारे पास इनवर्स अंदर था और ये पद बाहर था। अब आप कुछ नहीं करें, माना हम अगर कॉस एक्स को y मान लें थोड़ी देर के लिए, तो हमारी लेफ्ट हैंड साइड क्या बन जाएगी बच्चों? एलएचएस हमारा क्या बनेगा? कॉस इनवर्स y बनेगा, कॉस इनवर्स y बनेगा। और आप ये देखिए कि अगर यहां कॉस एक्स y के बराबर है तो अगर हम इसको पलट के लिखेंगे, उल्टा करें, तो x बराबर क्या लिखा जाना चाहिए? वो लिखा जाना चाहिए कॉस इनवर्स y। तो इसका मतलब इस बात को अगर मैं यहां अप्लाई कर दूं तो ये कॉस इनवर्स y किसके बराबर हुआ? x के बराबर। तो आप ये कह सकते हैं कि cos inverse cos x equal to x है। पहले हमने क्या पढ़ा था? हमने पहले पढ़ा था कि कॉस कॉस इनवर्स एक्स है। तो दोनों तरह से ये बातें सही होती हैं। इस बात को बच्चों आप ध्यान रखें। अगर इनवर्स बाहर लगा है तो भी ये सत्य है, इनवर्स अंदर लगा है तो भी ये सत्य है। इस तरह से हम आगे बढ़ेंगे। अब अगली व्युत्क्रम संबंध की चर्चा करेंगे आपके साथ। यह भी बहुत महत्वपूर्ण सूत्र है बच्चों। साइन इनवर्स एक बटे एक्स बराबर कोसेक इनवर्स एक्स। आप ये जानते हैं कि सामान्य त्रिकोणमिति में साइन और कॉस एक दूसरे के व्युत्क्रम होते हैं। एक बटा साइन एक्स को कोसेक एक्स लिखते हैं। यहां पर हम उसी मान की बात करें, जैसे साइन 30 का मान अगर एक है, एक बटा दो है, तो कोसेक 30 का मान दो हो जाता है बच्चों। देखिए साइन इनवर्स एक बटे एक्स बराबर कोसेक इनवर्स एक्स, हमें यह सिद्ध करना है, यह सिद्ध करना है बच्चों। देखिए सिद्ध करने के लिए मैं क्या करूं, अगर मैं कोसेक इनवर्स एक्स को y मानूं तो ये क्या हो जाएगा, इसका मतलब x कितना हो जाएगा बच्चों, x हो जाएगा कोसेक y, सही है। और कोसेक किसका व्युत्क्रम होता है, साइन का, तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं, साइन y लिख सकता हूं। इधर क्या चल रहा है, x। अगर मैं तिर्यक गुणा करूं तो मैं कह सकता हूं कि साइन y एक बटा एक्स है, और इसका मतलब कि y को मैं क्या लिख सकता हूं, साइन इनवर्स एक बटा एक्स लिख सकता हूं। अब आप यहां देखिए समीकरण एक को और इसको हम समीकरण दो कर दें। यहां आप कहते हैं कि y इसके बराबर है, यहां कहते हैं y इनके बराबर है। अगर मैं दोनों समीकरणों को देखूं तो मैं कह सकता हूं कि साइन इनवर्स एक बटे एक्स बराबर कोसेक इनवर्स एक्स है।
तो यदि ये साइन के लिए सही है तो ये कॉस के लिए भी सही होगा, ये टेन के लिए भी सही होगा। ठीक है बच्चों, देखिए मैंने यहां लिख दिया है। ये सूत्र बच्चों प्रश्नों में बहुत काम आएंगे, इसलिए हम इनको एक एक सिद्ध करके आपको दिखा रहे हैं और इसके हर सिद्ध करने के जो तरीके हैं वो आपको प्रश्नों में आपके विचारों को बढ़ाते हैं, आपके सोचने की क्षमता को बढ़ाते हैं, इसलिए इनके तरीकों को बहुत ध्यान से समझें आप। आइए आगे के गुणधर्म देखते हैं। देखिए बच्चों, ये प्रॉपर्टी बहुत आसान है। आपने सामान्य ट्रिग्नोमेट्री में यह पढ़ा है कि साइन ऑफ माइनस एक्स क्या होता है, माइनस साइन एक्स होता है। होता है बच्चों। अगर हम टेन ऑफ माइनस एक्स की बात करेंगे तो ये माइनस टेन एक्स होता है, और अगर हम कोसेक, कोसेक माइनस एक्स की बात करेंगे तो ये माइनस कोसेक एक्स होता है। इसी प्रकार से यहां पर अगर हम इनवर्स में बात करेंगे तो इनके लिए भी ये बात सही है। अगर हम साइन इनवर्स माइनस एक्स कहें तो माइनस साइन इनवर्स होता है। लेकिन कैसे होगा, तो इसको अगर मुझे सिद्ध करना हो तो मैं इसको आसानी से सिद्ध करता हूं। मैं इस वाले हिस्से को बाएं पक्ष से शुरू करता हूं और मान लेता हूं y बराबर साइन इनवर्स माइनस एक्स। अगर इस ऐसा माना गया तो इसका मतलब हुआ कि साइन y जो होगा वो माइनस एक्स के बराबर होगा, और इसका मतलब बच्चों यह हुआ कि x को यहीं छोड़ दें तो हम इसको माइनस साइन y भी लिख सकते हैं। अब आप जानते हैं अगर मैं इस सूत्र का प्रयोग इस जगह पर कर दूं तो मैं इसको लिख सकता हूं साइन माइनस वाई बराबर x, ऐसे लिखा जा सकता है। और अगर मैं इसको ऐसे लिख दूं y बराबर माइनस वाई ऐसी छोड़ दूं, साइन इनवर्स x लिख सकता हूं। और अब ये माइनस का चिन्ह उधर भेज दूं तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, माइनस साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। अब आप इसको अगर समीकरण एक देखें, इसको समीकरण दो देखें, तो यहां हम कहते हैं y इनके बराबर है, यहां हम कहते हैं y इसके बराबर है। इन दोनों समीकरणों की सहायता से हम कह सकते हैं कि sine inverse minus x minus sine inverse x के बराबर होगा। ये सूत्र मैंने सिद्ध करने के साथ इनको इसलिए बच्चों आपके लिए लिखा क्योंकि आप इन दोनों की एक दूसरे के साथ जब तुलना करेंगे तो आपको दिमाग में अपने ध्यान में रखना आसान हो जाएगा, क्योंकि दोनों मिलते जुलते से हैं, इसलिए इसको हम लोग आसानी से ध्यान रख सकते हैं। और इसमें इन तीनों के लिए है। लेकिन बच्चों आपको ध्यान होगा, अब मैं आपको याद दिलाता हूं कि कॉस माइनस एक्स अगर आपने पढ़ा था तो इसको हम लोग कॉस एक्स लिखते थे, कॉट माइनस एक्स या सेक माइनस एक्स भी प्लस होता था। इसलिए यहां पर इनके सूत्र बदलेंगे इन तीनों के, और इनको हम लोग अब देखते हैं।
Cos inverse minus x equal to, देखिए क्या सिद्ध करना है, pi minus cos inverse x. बच्चों एक बात ध्यान रखेंगे कि इसका जो आपने प्रांत पढ़ा था वो प्रांत क्या था, मुख्य मान क्या होते थे कॉस के, जीरो से पाई होता था, इसलिए यहां पाई आया भी है। लेकिन हम इसको सिद्ध कैसे करेंगे, तो हमने माना लेट, माना y बराबर कॉस इनवर्स माइनस एक्स, हमने मान लिया। तो इसका मतलब कि कॉस y कितना हो जाएगा बच्चों, माइनस एक्स हो जाएगा। इसका मतलब कि माइनस का जो कॉस y होगा वो x होगा। अब आप देखिए इस माइनस को मैं अंदर नहीं ले जा सकता हूं, क्यों नहीं ले जा सकता हूं, क्योंकि cos of minus theta cos theta ही होता है। तो अब ये माइनस को मैं अंदर एडजस्ट कैसे करूंगा, तो इसका आसान तरीका आपने पढ़ा है सूत्र पिछले साल, पिछले वर्ष, cos 180 minus theta, pi minus theta is equal to cos minus cos theta, आपने पढ़ा है ये। तो इस माइनस को एडजस्ट करने के लिए मैं इसे cos पाई माइनस वाई लिख सकता हूं और इधर x चलने दूं। क्या हो जाएगा बच्चों, पाई माइनस वाई यहीं रहेगा और ये कॉस इधर पहुंचा तो कॉस इनवर्स एक्स हो गया। अब आप क्या कर सकते हैं, पाई को यहीं छोड़ दें और यहां से कॉस इनवर्स एक्स को बाईं तरफ ले आएं और इस y को इधर ले जाएं। कहने का मतलब इनको इधर कर दें और इनको इधर कर दें। अब आप देखिए कि pi minus cos inverse x वैसे ही रहा और यहां से y का जो मान है, समीकरण एक में जो y का मान है, इस मान को उठाकर इस जगह रख दीजिए। किसकी जगह रख दीजिए, y की जगह। तो क्या हो जाएगा, cos inverse of minus x equal to pi minus cos inverse x. बच्चों ये प्रॉपर्टी बहुत महत्वपूर्ण है और इसके हमें सिद्ध को सीखना आवश्यक है, क्योंकि ये हमें कुछ ट्रिग्नोमेट्री से जोड़ते हुए बात को कर रहा है। बहुत महत्वपूर्ण प्रॉपर्टी थी बच्चों ये। इसके बाद हमारी अगली जो प्रॉपर्टी है वो बच्चों है, हमने पढ़ा है sine square theta plus cos square theta equal to एक। सबसे पहली प्रॉपर्टी, सबसे पहला सूत्र जो हमने ट्रिग्नोमेट्री में सीखा वो है। अब हम बात करते हैं कि साइन इनवर्स एक्स और cos inverse x pi by two है, या टेन इनवर्स और कॉट इनवर्स, जो दोनों ये आप ध्यान रखते हैं साइन और कॉस, अगर आप इसके पूरे नाम को पढ़ेंगे बच्चों, साइन का पूरा नाम एस I N E होता है और कॉस का पूरा नाम को साइन होता है। इसमें इस को का जो मतलब होता है बच्चों वो कॉम्प्लीमेंट्री है, ये याद रखिएगा। कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है पूरक, कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब होता है पूरक। और पूरक कोण कौन से होते हैं, जिनका योग 90 का होता है। तो साइन और कॉस एक दूसरे के पूरक हैं, टैन और कॉट को टेंजेंट तो वो पूरक हैं, सेक और कोसेक ये पूरक है।
जिनका को एक दूसरे से मिलता जुलता वो पूरक हैं, अर्थात उनके एक ही मान के लिए प्राप्त कोणों का योग हमेशा 90 होगा। साइन 30 का मान एक बटे दो तो कॉस 60 का मान भी एक बटे दो, और 30 और 60 जोड़ेंगे 90 प्राप्त हो जाएगा। इसी को हमने अगली प्रॉपर्टी में लिखा हुआ है। तो ये बच्चों जरूर ध्यान रखें इस ट्रिग्नोमेट्री में को का क्या मतलब होता है। तो देखिए sine inverse x plus cos inverse x को अगर मुझे सिद्ध करना है पाई बाई टू, तो बहुत आसान है। आप साइन इनवर्स एक्स को y मान लें तो इसका मतलब ये क्या हो गया, साइन y हो गया, इक्वल टू कितना हुआ, x हो गया। अगर मैं साइन को लिखना चाहूं तो मैं लिख सकता हूं cos pi by two minus y equal to x, लिख सकता हूं बच्चों। और अगर मैं इसको इधर भेज दूं तो ये क्या मिलेगा, pi by two minus y equal to cos inverse x, और इसको मैं लिख सकता हूं पाई बाई टू बराबर y plus cos inverse x, और y का मान क्या है, y क्या है, साइन इनवर्स, तो इसको आप वापस रख दें sine inverse x plus cos inverse x equal to pi by two. तो ये आप सूत्र से भी समझ सकते हैं, सिद्ध भी कर सकते हैं, और इसको सामान्य रूप से कोई कोण रख के भी और मान रख के भी देखा जा सकता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है बच्चों। इसके बाद हम अगले पर आते हैं। आइए देखिए बच्चों, एक सूत्र मैं आपको याद दिला दूं, ये सूत्र आपने पढ़ा है, tan A plus B equal to tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, ये हमने पढ़ा है। उससे ही मिलता जुलता यहां ये सूत्र हमको पढ़ना है कि tan inverse x plus tan inverse y equal to tan inverse x plus y upon x minus y होता है बच्चों। ये सूत्र अगर हमको समझना है तो कुछ नहीं करना है, इसको a मान लीजिए, इसको b मान लीजिए। कहने का मतलब कि tan inverse x को अगर मैं a ले लूं और tan inverse y को अगर मैं b ले लूं तो इसका मतलब कि tan a कितना हो जाएगा x, और tan b कितना हो जाएगा बच्चों, y हो जाएगा। ठीक है, और इसके बाद आप क्या करिए, tan a plus b का सूत्र लगाएं अगर हम, तो वो क्या होता है tan a plus b के सूत्र में आपने ऊपर देखा है, आप केवल मान को रख दें। देखिए इस वाले सूत्र में मान को रखेंगे तो क्या मिलेगा, tan a plus b equal to x plus y upon one minus x y, और यहां से tan को जब उधर ले जाएंगे तो आपके पास बचेगा a plus b बराबर tan inverse x plus y upon one minus x y, और यहां a का मान और यहां b का मान वापस रख दे। देखिए a क्या है और b क्या है, हो गया सिद्ध।
ध्यान रखना है बच्चों कि हमें इन सूत्रों को सिद्ध कैसे करना है, लेकिन इस सूत्र को बहुत ध्यान रखिए, सबसे ज्यादा प्रयोग होने वाले सूत्र यही दो हैं, tan inverse x plus tan inverse y। लेकिन इसका प्रतिबंध याद रखिएगा, इस वाले में इस प्रतिबंध के साथ हमेशा आपके साथ एक प्रश्न को देखा जाएगा। हम इस प्रश्न की चर्चा आपके साथ अगले वाली क्लास में जरूर करेंगे जब इस सूत्र को थोड़ा घुमा के पूछा जाता है। अब इसके बाद बच्चों हम एक चर्चा करेंगे sine two A, cos two A, tan two A. ये तीन सूत्र हमने पढ़े हुए हैं, sine two A, cos two A, tan two A. लेकिन आप ये याद रखें कि tan टू ए का जो एक सूत्र होता है two tan A upon one minus tan square A. इसी तरह से बच्चों एक सूत्र होता है one minus tan square A बटे one plus tan square A equal to cos two A, और एक होता है साइन टू ए, मतलब साइन और कॉस के मान भी टेन के पदों में लिखा जा सकता है, और यह होता है two tan A upon one plus tan square A. इन तीनों की मदद से आपको अगले तीनों सूत्र जो यहां दिखाई पड़ेंगे इनवर्स में, वो कुछ उसी से मिलते जुलते सूत्र हैं जिनकी बात हम यहां, जिनकी चर्चा हम यहां पर कर रहे हैं बच्चों। और आखिरी में आपको साइन टू ए का साधारण सूत्र two sine A cos A और कॉस टू ए बराबर two cos square A minus one का हम लोग प्रयोग आपके साथ कर रहे हैं। लेकिन इन सूत्रों को जितना आसान तरीके से हम यहां सीख रहे हैं, जितने आसान तरीके से बच्चों हम यहां पढ़ रहे हैं, उतना ही जरूरी है इनको प्रश्नों में लगाना और हल करना। तो इनको याद करने का सबसे अच्छा तरीका है कि जब कभी आप अपने प्रश्न हल करें और जिस सूत्र का प्रयोग करें उस सूत्र को जरूर लिखिए इस बगल में, ताकि आपको याद होते रहें। आइए अब हम प्रश्नों की तरफ रुख करते हैं। हमारे प्रश्न की तरफ जब हम चलेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं अपने इस पहले प्रश्न को, tan इनवर्स, और देखिए आपको देखते ही समझ में आएगा कि यह सूत्र क्या है। कौन सा सूत्र लगा, tan inverse x plus tan inverse y. तो क्या हो जाएगा, आप लगा दीजिए सूत्र tan inverse x plus y बटे एक माइनस एक्स गुणे वाई। लेकिन मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे चर्चा की थी कि इस सूत्र को अगर मुझे लगाना है, देखिए तो यहां x गुणे y को क्या होना चाहिए, एक से कम होना चाहिए। तो हम इसमें एक से कम चेक कर लें, एक बटे दो और गुणे दो बटे ग्यारह को चेक करें, दो कट जाएगा, एक बटा ग्यारह बचेगा और एक बटा ग्यारह एक से कम है, तो यह सूत्र लग सकता है, कोई समस्या नहीं है। अब बच्चों देखिए, आप लोग जल्दबाजी में एक काम और करते हैं कि यहां पे दो और दो को काट देंगे, बीच में गुणे का चिन्ह है, तो आपका काम थोड़ा सा मुश्किल होता है बच्चों। इसके लिए क्या करिए, कुछ नहीं, केवल एलसीएम ले लीजिए, ग्यारह प्लस चार बटे बाईस और यहां लिखिए बाईस माइनस दो बटे बाईस। इससे क्या हो जाएगा, ये कट जाएगा और आपका काम आसान, पंद्रह बटे बीस और ये टेन इनवर्स आया, और ये पंद्रह और बीस तो कट सकता है, तो अधिकतम उत्तर आपको क्या मिलेगा, तीन बटा चार। ये हमारा पहला प्रश्न है। ठीक है बच्चों, अब एक इसके हम पहले तीसरे प्रश्न की चर्चा करेंगे, जिसको देखते ही आपको सूत्र जैसे ही याद आएगा तो आप ये कह सकते हैं कि सर इस प्रश्न में तो कुछ भी नहीं है, हम लोग इस सूत्र का प्रयोग कर लें, sine inverse sine x equal to x, हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। उसके दृष्टि से अगर देखा जाए तो इसका उत्तर टू पाई बाई थ्री आ जाना चाहिए। लेकिन बच्चों आप इसी समय पर यह भूल जाएँगे कि साइन इनवर्स का जो प्रमुख मान होता है वो कौन सा होता है, वो होता है माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू तक। क्या ये माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में है? नहीं है, ये इसको बिलोंग नहीं कर रहा है, इसलिए यह आप सीधा सूत्र नहीं लगाएँगे और इसी कारण से ऐसे प्रश्न हमेशा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, ध्यान रखने की बात होगी ये। तो ये हम कैसे करेंगे मैं आपको दिखाता हूं। देखिए, sine inverse sine two pi by three, two pi by three का मतलब कितना, 120 डिग्री। 120 डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं, 180 में से घटा के लिख सकते हैं। तो sine, sine inverse sine two pi by three, देखिएगा इसको हम क्या लिख सकते हैं, sine pi minus pi by three लिख सकते हैं बच्चों। मैंने कोई सूत्र नहीं लगाया, मैंने केवल इस टू पाई बाई थ्री को तोड़ दिया। टू पाई बाई थ्री का मतलब 120, 120 की जगह पर हम लोग 180 माइनस साठ लिख सकते हैं, मैंने वही कर दिया, कहीं कुछ परिवर्तन नहीं। लेकिन अब सूत्र लगाऊँगा और सूत्र क्या लगाने जा रहा हूँ, साइन 180 माइनस थीटा। ये बच्चों क्या होता है, ये दूसरा चतुर्थांश है, तो ये साइन थीटा के बराबर रहेगा। इसका मतलब ये कितना होगा, साइन पाई बाई थ्री हो जाएगा। और बाहर क्या चल रहा है, साइन इनवर्स। अब हम अपना सूत्र लगा सकते हैं कि sine inverse sine x equal to x. क्यों? क्योंकि अब जो x की जगह मान आएगा यहाँ पर वो पाई बाई थ्री है, और वो पाई बाई थ्री किसको बिलोंग कर रहा है, किसको बिलोंग कर रहा है, पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू से प्लस पाई बाई टू के बीच में है। इसलिए हमारा उत्तर क्या निकलेगा इसका, पाई बाई थ्री निकलेगा, ना कि टू पाई बाई थ्री निकलेगा। इसलिए यह प्रश्न बच्चों बहुत महत्वपूर्ण है, यह ध्यान रखिएगा आप। <clears throat> इसके बाद हम लोग आगे चर्चा करेंगे। अगला प्रश्न बच्चों, जो इसमें हमने दूसरा प्रश्न छोड़ा है आपके लिए, वो मुश्किल नहीं है, वो टेन का सारा पद है, लेकिन एक पद आप केवल इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो उसको हम लोग परिवर्तित कर सकते हैं। टू टेन इनवर्स एक बटे दो, केवल ये एक पद है जिसको हम परिवर्तित कर लेंगे तो हमारा सूत्र लग जाएगा। इसमें हम कौन सा सूत्र लगा दें, अभी मैंने आपको बताया टू टेन इनवर्स एक्स की जगह मैंने क्या बताया, tan inverse two x upon one minus x square. आप जानते हैं इसके तीन सूत्र हैं, हमें जरूरत टेन की है इसलिए हम टेन वाला लगा रहे हैं। तो यह कितना बन जाएगा, tan inverse दो गुणे एक बटे दो अपॉन एक माइनस एक बटे चार, ये दो से दो कट गया, ये बचा टेन इनवर्स, ऊपर आया एक, नीचे आया तीन बटे चार, तो चार बटा तीन हो गया। इसके आगे कौन चल रहा था? टेन इनवर्स एक बटा सात, तो यहाँ भी ये टेन इनवर्स एक बटा सात इसके आगे चलता रहेगा। ये कौन सा पक्ष है? बायां पक्ष है बच्चों, तो बाएँ पक्ष में ये वाला पद तो ऐसे ही चलता रहा। अब आप इसमें कौन सा सूत्र लगा लेंगे? Tan inverse x plus tan inverse y का सूत्र लगा लेंगे, इसके बराबर सिद्ध हो जाएगा। तो इसके आगे तो आप इसे आसानी से हल कर सकते हैं और केवल आपको लगाना है तो ये आपको क्या मिलेगा? टेन इनवर्स चार बटे तीन प्लस एक बटे सात अपॉन एक माइनस चार बटे तीन गुणे एक बटे सात, और ये बच्चों हो गया टेन इनवर्स अट्ठाईस प्लस तीन बटे इक्कीस माइनस चार, मतलब टेन इनवर्स इकतीस बटे सत्रह। देखिए यही सिद्ध करना है हमको, बहुत आसानी से हम इसको सिद्ध कर पाए। अब आइए देखते हैं tan inverse two cos two sine inverse एक बटे दो, tan inverse two cos two sine inverse एक बटे दो, ऐसे प्रश्न बच्चों हमें मिलते हैं। क्या करेंगे आप देखिए, tan inverse two cos two sine inverse एक बटे दो। सबसे पहले तो बच्चों ये देख लीजिएगा कि अंदर आने वाला जो ये पद है एक बटा दो, क्या ये स्टैंडर्ड है? अगर ये स्टैंडर्ड है, अगर ये स्टैंडर्ड है तो आपको इसे केवल आसानी से हल कर देना, नहीं है तो त्रिभुज बना के हम कर लेंगे, जिसकी चर्चा हम करेंगे आगे भी अगली क्लास में। तो देखिए साइन का मान एक बटे दो कब होता है? जब कोण कितने का होगा? कोण कितने का होगा? तीस का। तीस का मतलब पाई बटा छह। तो मैंने इसकी जगह लिख दिया पाई बटा छह, ये दो चलने दिया और उसके बाहर कौन चल रहा है? कॉस, यहाँ दो, ये पूरा ब्रैकेट बंद और ये आया टेन इनवर्स। अब ये ऐसे ही रहा बच्चों। और देखिए ये यहाँ से कट गया, क्या बचा? पाई बाई थ्री। तो क्या मिलेगा? Two cos pi by three. Pi by three का मतलब कितना होता है बच्चों? साठ डिग्री। साठ डिग्री, कॉस साठ का मान कितना होता है? एक बटा दो। फिर ये दो दो कट गया, अब क्या बचा? टेन इनवर्स एक, और ये कितना हो गया? पाई बटे चार। ठीक है बच्चों, इस प्रकार हम अपने प्रश्न को आसानी से हल कर पाएँगे। और ये वाले प्रश्न में आप त्रिभुज बना लें इस तरह से, और साइन का मतलब तीन बटे पांच, ये तीन ले लीजिएगा, ये पांच, ये चार आ जाएगा। इसी तरह दूसरा त्रिभुज बनाइए, इसमें तीन बटा दो है तो ये आपका दो है और ये आपका तीन है।
और इसको आप हल कर सकते हैं। ये दो है और ये तीन है, इसको निकाल लीजिएगा, आपको मान रखने के बाद हल हो जाएगा, आसानी से हल हो जाएगा। यदि इससे संबंधित और प्रश्नों की चर्चा हम लोग अपनी अगली कक्षा में करेंगे, जो और विस्तृत रूप से थोड़े हमारे थोड़े मुश्किल और थोड़े अच्छे प्रश्नों की जो डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन में भी प्रयोग होंगे, उन प्रश्नों की चर्चा हम लोग अगले क्लास में करेंगे। तब तक के लिए बच्चों, इन प्रश्नों को आप बहुत आराम से दो बार तीन बार हल करके अपनी प्रैक्टिस को सुदृढ़ करिए और अपने सभी चैप्टर को इसी प्रकार इस चैप्टर को और आसानी से अच्छे से समझते जाइए। तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों, हम अगली क्लास में फिर आपके साथ मिलेंगे इसके अंतिम भाग के साथ। Thank you.